तो शुरू करें। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से study with Ekant Pathak YouTube channel पे। हम लोग Artificial Intelligence में आज पढ़ने वाले हैं कि आखिरकार एआई के कैरेक्टरिस्टिक्स और फीचर्स क्या होते हैं। इसके जो हमारे सामने मेन सिक्स फीचर्स होते हैं वो होता है deep learning, facial recognition, automate simple and repetitive task, data ingestion, chat box and quantum computing. ये कितने इंपॉर्टेंट हैं और इसको पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से कैसे लिखें, इसको हम लोग इस वीडियो में सीखने वाले हैं, जो कि हम लोग पाँच से छः मिनट में कवर कर लेंगे। साथ ही साथ इससे पहले जो हम लोग ने दो वीडियो पढ़े हैं, एआई का इंट्रोडक्शन और हिस्ट्री, उसके जो प्लेलिस्ट है पूरी उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में। तो देर ना करते हुए हम लोग Artificial Intelligence के कैरेक्टरिस्टिक्स और फीचर्स की बात करते हैं। तो सबसे पहले जो हमारा कैरेक्टरिस्टिक्स और फीचर आता है वो होता है डीप लर्निंग। मतलब कि जो हमारी Artificial Intelligence की मशीन्स होती हैं, machine learn from human through examples. जो Artificial Intelligence मशीन होती हैं जिनके अंदर एआई होता है, उनमें ये कैपेसिटी होती है कि वो ह्यूमन से सीखती हैं, उनको फॉलो करती हैं। अगर उन्हें कुछ बताया जाता है या कोई इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जाती है तो वो स्टोर करके उसको न्यू न्यू चीज़ों को डिस्कवर करने की कोशिश करती हैं। ऐसा रोबोट के केसेस में होता है और डिसीजन सपोर्ट के सिस्टम के केसेस में भी होता है। अब देखिए, Artificial Intelligence की जो मशीन्स होती हैं वो अलग-अलग तरह की हो सकती हैं। कुछ रेपिटेटिव टास्क को करने के लिए बनाई गई होंगी, कुछ सीखने के लिए बनाई गई होंगी, कुछ जो है वो किसी पर्टिकुलर वर्क को करने के लिए बनाई गई होंगी, और कुछ जो है उन्हें उनमें डेवलपमेंट हो इस तरीके से उनको प्रोग्राम किया गया होगा। फॉर एग्जाम्पल, जो खुद से सीख के और रिप्लाई करते हैं, वो अभी हमारा जो एक रोबोट बनी थी सोफिया, उसका हम लोग एग्जाम्पल देख सकते हैं। तो डीप लर्निंग में यही होता है कि Artificial Intelligence की जो मशीन्स होती हैं वो a lot of information store कर सकती हैं और ज़रूरत पड़ने पर उस डेटा को रिट्राइव भी कर सकती हैं और उससे मदद भी ले सकती हैं। पहला ये फीचर होता है हमारी Artificial Intelligence का। दूसरा होता है फेस रिकग्नाइजेशन। अब देखिए, आजकल जो कई सारी मशीन्स आई हैं उससे हम लोग फेस रिकॉग्नाइज करते हैं और अपने कैमरे को अनलॉक करने के लिए फेस का करते हैं। तो ये फेस रिकॉग्नाइजेशन एक एआई है, मतलब कि ये पॉसिबल हो पाया है फेस को रिकॉग्नाइज करना बायोमेट्रिक मैपिंग की वजह से। इसमें जो फेसेस होते हैं उनके पिक्सल्स को मतलब एक तरीके से जूम आउट जूम इन करके जिस तरीके से भी मैचिंग मिला के मैच फाउंड करवा के एआई जो है वो अपने आप उस काम को करता है और वो मैच करके बताता है कि ये जो फेस है ये वही है जो था कि नहीं है। तो इस तरीके से क्या है, फेस रिकॉग्नाइजेशन काम करता है। मतलब आपने अपना फेस जो है वो पहले डेटाबेस में स्टोर किया था, अब जब आप लॉगिन करने आओगे तो जो आपका प्रीवियस फेस स्टोर्ड था उससे उसको वो मैप करेगा और मैप करके अगर वो शायद कुछ परसेंटेज होता उसके हिसाब से अगर वो मैपिंग फाउंड होगी तो वो लीगल माना जाएगा, अदरवाइज वो डिनाई कर देगा। पर ऐसा नहीं होता क्योंकि एआई बहुत स्मार्ट होता है, वो अगर आपका फेस है तो मैपिंग कर लेता है।
तीसरा होता है automate simple and repetitive task. अब देखिए मशीन जो है वो किसी भी काम को रिपीटेडली कर सकती है बिना किसी फैटिग के और ना बोर हुए। अब देखिए सिंपल टास्क हो चाहे जैसा भी टास्क हो, जिस चीज़ के लिए वो प्रोग्राम की गई होगी उस काम को करती रहेगी। जैसे फॉर एग्जांपल स्प्रिंग मशीन्स होती हैं, वो स्प्रिंग्स को गोल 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 घुमाती रहती हैं। पैकेजिंग मशीन्स होती हैं, वो सामान को पैक करती रहती हैं। तो इस तरह की मशीन्स क्या होती हैं, उनमें एआई सेट होता है, वो सिंपल और रेपिटेटिव टास्क, मतलब उसको बार बार वो कर सकती हैं। चौबीस घंटे उनको लगा के रखो वो उस काम को करती रहेंगी, बस थोड़ा सा उनको आराम देना पड़ेगा, नहीं तो गर्म हीटअप हो सकती है। उसके अलावा वो बोर भी नहीं होती उस काम को करते हुए और वो लगातार काम को कर सकती है। फिर होता है डेटा इंजेक्शन। अब देखिए डेटा इंजेक्शन का क्या मतलब है। पहली बात तो ये बहुत सारा data every day computer system पे, हमारी ऑर्गेनाइजेशंस पे, हमारी कंपनीज में, हमारी कॉरपोरेशंस में आता रहता है। तो डेटा जो है वो हर दिन बढ़ रहा है। तो Artificial Intelligence ना सिर्फ उस डेटा को गैदर करता है, उसको एनालाइज भी करता है डेटा को, और जो डेटा जिस चीज़ से बिलोंग करता है उस हिसाब से वो उसको ग्रुप्ड कर देता है, ताकि उसे ही आसानी हो बाद में उस डेटा को रिट्राइव करने में और जब ज़रूरत पड़े तो उसको बाहर लाने में। तो एक डेटा इंजेक्शन एक बहुत ज़रूरी चीज़ है एआई के अंदर, एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर भी है। अब देखिए डेटा इंजेक्शन में मतलब क्या होता है, ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है नॉलेज का किसी सोर्स से, किसी मीडियम के थ्रू, तो फिर वो कहाँ एक्सेस हुआ है, वो क्या एनालाइजेशन किया गया है, उसका ध्यान भी रखना होता है। फिर हमारा पांचवा आता है चैट बॉक्स। अब देखिए जो आजकल के एआई हैं वो कस्टमर की प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हैं टेक्स्ट के थ्रू और ऑडियोज के थ्रू। आप हेलो भेजें, आपके बात का रिप्लाई आएगा। फॉर एग्जांपल आप कस्टमर केयर सर्विस में कॉल करते हैं तो इन केस आप अगर जियो फाइबर यूज़ कर रहे हैं तो मान लीजिए आपने फ़ोन किया उनके नंबर पे और वहाँ से वन आपने क्लिक किया तो वो हिंदी में बताने लगेंगे एआई सिस्टम जो है आपका डेटा बैलेंस क्या है, आप क्या क्या ले सकते हैं। उसके बाद भी अगर प्रॉब्लम सॉल्व ना हो, आपको कोई बात करनी हो तो आप कंप्यूटर एग्जीक्यूटिव से कर सकते हैं, तो वो डायरेक्ट ट्रांसफ़र कर देता है। तो ये सब किस तरीके से हो रहा है, एक चैट बॉक्स के थ्रू हो रहा है। तो ये चैट बॉक्स जो था वो ऑडियो में था, लेकिन कई चैट बॉक्स जो होते हैं वो टेक्स्ट में होते हैं, जिनमें आप टेक्स्ट में अपना सपोर्ट ले सकते हैं, हेल्प एंड सपोर्ट में। ठीक है, इसमें क्या होता है, स्मार्ट प्रोग्रामिंग की गई होती है जो कि लैंग्वेज को भी समझती है, सिर्फ कमांड को नहीं। मतलब कमांड को तो समझती ही समझती है, साथ में वो लैंग्वेज को भी बहुत अच्छे तरीके से समझती है इस चैट बॉक्स में। फिर आता है हमारा सिक्स्थ क्वांटम कंप्यूटिंग और सेवेंथ क्लाउड कंप्यूटिंग। अब देखिए क्वांटम कंप्यूटिंग जो है वो Artificial Intelligence में ये काम है कि वो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स क्वांटम फिजिक्स को सॉल्व करने में हमारी मदद करती है और एक्यूरेसी के साथ करती है, जिसमें सुपर कंप्यूटर्स का इस्तेमाल भी होता है। और ये क्वांटम न्यूरल नेटवर्क्स को भी सॉल्व करता है एआई, मतलब कि हमारा Artificial Intelligence. सातवां होता है क्लाउड कंप्यूटिंग। अब देखिए पहले टाइम पे हम लोग पेन ड्राइव का इस्तेमाल करते थे, जब मूवीज़ वूवीज़ को शेयर करना होता तो हम लोग पेन ड्राइव लेके जाया करते थे, दोस्त क्या लगाते थे, कॉपी करते थे और ले आते थे।
पर इतना सारा ह्यूज अमाउंट ऑफ डेटा अब बढ़ने लगा है। मान लीजिए आप एक फ़ोटो भी क्लिक करते हैं तो वो भी तीन से चार एम बी की हो जाती है अगर हाई साइज में कर रहे हैं तो। इतना ह्यूज अमाउंट ऑफ डाटा आ रहा है, चर्न हो रहा है एवरीडे, उसको फिजिकल फॉर्म में स्टोर करना पॉसिबल नहीं है। आप कितनी हार्ड डिस्क बनाएंगे? तो कई लोग क्या होते हैं उसे कहीं भी एक्सेस कर रखे हैं, इसलिए करते हैं क्लाउड स्टोरेज का इस्तेमाल करते हैं। फॉर एग्जांपल गूगल ड्राइव है, माइक्रोसॉफ्ट वन ड्राइव है, अमेजन की है। तो ये सब क्या होता है, हम लोग को स्पेस प्रोवाइड कराते हैं जो कि हमारी पेड सर्विस होती है, जहाँ पे हम लोग को एक स्पेस मिल जाती है वन जी बी, मतलब one T B, two T B, three T B, आपकी नीड के हिसाब से, जिसके लिए आपको पे करना होता है और आप उस क्लाउड स्टोरेज को यूज़ कर सकते हैं। तो ये हमारे फीचर्स थे Artificial Intelligence के, जो आई होप सो आपको पसंद आए हो। अभी मैं साइड में हट जाऊंगा, आप इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। तो एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं और देना चाहता हूं कि जो हमारी ये Playlist है Artificial Intelligence की, इसका जो पूरा लिंक है Playlist का वो डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से जाके इसको देख सकते हैं। short videos में paper के हिसाब से मैंने पूरा कवर किया है। तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मैं हूं akantpathak, आप देख रहे थे study with akantpathak YouTube channel. मैं साइड में हटता हूं, आप देख लीजिए। तब तक के लिए thank you, have a nice day.